सीजन का पहला बड़ा गेम और जितने भी आपने मेहनत करी थी, जितने भी आपने काम किए थे, चाहे पाँच में से पाँच ग्राइंड की बात करें, बेलिंगम का हर उसको हेडलाइन करने की बात करें, इस पर जितने भी लोग काउंटर करने की कोशिश कर रहे थे, चाहे वो लॉजिकली कितना भी एक्यूरेट हो, चाहे वो कितना भी आप कह सकते हो कि अनबायस्ड हो, न्यूट्रल हो, लेकिन लॉजिकली यहाँ पर वो एक्यूरेट हो, पहला ही सीजन का बड़ा गेम और आपने सारे ही डाउट को, सारे ही क्रिटिक्स को सही प्रूव कर दिया। ये एंसेलोटी पे ब्लेम है भाई, पूरा का पूरा गेम है। देखो यार, मैं लाइक बड़े गेम ना दो तरीके से आते हैं Real Madrid के, एक तो चैंपियन लीग के आते हैं, कॉन्टिनेंटल आते हैं, एक आते हैं डोमेस्टिक। एक बार को आप कॉन्टिनेंटल के लिए फिर भी पता नहीं क्यों चल लाइक अंडर एंसेलोटी हमको ये लगता है कि ठीक है यार वो चैंपियन लीग है तो अपने आप संभाल लेंगे, लेकिन डोमेस्टिकली तो यहाँ पर एंसेलोटी सही में बहुत ही पथेटिक रहा है अगर हम बड़े गेम्स के मैनेज करने की बात करें। The reason why I am saying कि पथेटिक रहा है because actually में वो सारी ही चीज चीज़ को एकदम से ऐसे पलट देता है जैसे उसके पास उस चीज़ का सोल्यूशन है और उस चीज़ को बैक करने का एक अच्छा फैक्ट है और अच्छा यहाँ पर रीजन है। लेकिन बाद में जब गेम खत्म हो जाता है तो वो ऐसे अपने आप को प्रेजेंट करता है जैसे उसको पता ही नहीं था कि अरे यार ये हो गया और ये तो मेरे पे था ही नहीं यार, मैं तो यहाँ पर पूरी तरीके से जस्टिफाइड था और अब अब, अब तो देख लो यार तुम कुछ हो सकता है। इस मैच में जो चेंजेस उसने करे हैं उसकी कोई ज़रूरत ही नहीं थी, क्योंकि एक्चुअली में Real Madrid इतनी ज़्यादा खोखली है कि उसको जो कवर किया जा रहा है वो दो तीन चीज़ों की वजह से किया जा रहा है और अब उन दो तीन फंडामेंटल्स को अगर चेंज कर दोगे तो मामला बिल्कुल बिगड़ जाएगा। सो ऑलरेडी यहाँ आप चार पांच प्रॉब्लम से गुजर रहे थे, अब आपने यहाँ पर उसमें दो तीन ऐड कर दी और जो आपके पास दो तीन बैंडेज थी अब आपने उसमें से भी दो तीन एक, एक दो फाड़ दी। अगर डिफेंस की बात करें तो आप कंसीड कर रहे हो, ये तो प्रॉब्लम है ही है, लेकिन आप कंसीड कर रहे हो पहले पांच मिनट के अंदर, ये तो उससे भी बड़ी प्रॉब्लम है। हर टीम कंसीड कर देती है, हर टीम गोल स्कोर कर सकती है, ठीक है, अपने आप में अलग सवाल है कि आपका गोलकीपर खराब है, कि आपका डिफेंस खराब है, कि आप क्या शेकी हो, आप क्या गेम मैनेज नहीं कर पा रहे। ये अलग अलग रीजन हो सकते हैं कि एक टीम यहाँ पर हर मैच में गोल कंसीड क्यों कर रही है, इसीलिए तो प्रिंसिपल रखा गया क्लीन शीट का। लेकिन इसका मेरे को बात बताओ, हर टीम पहले पांच दस मिनट के अंदर गोल कंसीड कर रही है, इसको किस बेसिस पे करोगे? आपको शुरुआत का ही गेम मैनेज नहीं करना आता, आप गेम को किस हाई टेम्पो पे रखते हो, क्या यहाँ पर आप स्विच ऑफ हो जाते हो, क्या होता है? क्योंकि चाहे Atletico Madrid हो, चाहे यहाँ पर रियल सोसिडाड हो, चाहे यहाँ पर यूनियन बर्लिन हो, चाहे यहाँ पर कोई यूनियन बर्लिन तो नहीं, लेकिन यहाँ उससे पहले की अगर कोई भी टीम हो ला लीगा के सारे गेम आपने पंद्रह मिनट के अंदर अंदर ही सारे गोल खाए। सिर्फ छह गेम्स में, छह या सात गेम्स में से सिर्फ एक ही गेम था यूनियन बर्लिन वाला जिसमें आपने कंसीड नहीं किया था। कंसीड और concede within fifteen minutes different. तो आप कितनी चीजों को एक साथ सॉल्व करने की कोशिश करते हो? आपने पांच ग्राइंड करे, पांच में से पांच के, उसके पीछे का रीजन था कि भाई बेलिंगम परफॉर्म कर रहा था, जोजेलू भी ठीक है, एटलीस्ट खुद जोजेलू भोजेलू सारी चीजें जस्टिफाइड है, लेकिन एटलीस्ट एक सपोर्टिव रोल तो निभा रहा था।
पता तो चल रहा था कि वो किसी के लिए क्रिएट कर रहा है। अब चाहे वो रॉड्रिगो हो जो कि अपने आप में अपने आप में धुन है, वो तो वो तो धुन है, वो तो ऐसा लग रहा है कि ऐसे भांग पी के खेल रहा है वो। बेलिंगम के लिए कुछ तो हो रहा था, आपने वो ही हटा दिया। हमारी खूबी है कि हमारे सिस्टम पे कल दोनों मैनेजर्स, मतलब एथलेटिको की सिस्टम की तो बात ही नहीं हो रही थी, सिमियोनी भी हमारे सिस्टम पे बात कर रहा था। कार्लो ने कल ये कहा कि मैं तो मॉड्रिच को नंबर टेन खिला रहा था और यहाँ पर बेलिंगम को स्ट्राइकर खिला रहा था। This is the only reason कि मैंने कल स्ट्रीम पे भी कहा था कि टोनी क्रूस और यहाँ पर मॉड्रिच को एक साथ नहीं खिलाना। सब चीज ठीक है, टोनी क्रूस, लुका मॉड्रिच अभी भी वो कैपेबिलिटी रखते हैं कि वो गेम को अपने दम पे पलट सकते हैं, लेकिन अब कहीं ना कहीं इन दोनों की एक साथ प्रेजेंस सरप्लस रिक्वायरमेंट है ही नहीं, उसकी जरूरत, उस चीज की जरूरत नहीं है जिस चीज को यहां पर Real Madrid देख रही है। आपको ये समझना पड़ेगा कि टोनी क्रूस जो कि बेनिफिशियल है क्योंकि वो इस four four two diamond formation में बेस्ट सूटेड प्लेयर है, जिस एंगल पे, जिस स्टाइल में और जिस टेम्पो पे वो गेम को चला और खोल सकता है तो कोई भी नहीं कर सकता, पूरी लीग में कोई नहीं कर सकता। मैं सिर्फ Real Madrid की बात नहीं कर रहा, मॉड्रिच की बात करूं, जैसा कल खुद कार्लो ने कहा, और यही चीज मेरे को सबसे बेकार लगती है कि वो गेम के बाद एनालाइज करने के बाद अरे यार ये तो काम नहीं कर रहा, नंबर टेन खिला दिया उसको, जबकि पता है कि नंबर टेन पे पिछले कुछ टाइम से बेलिंगम खेल रहा है और बेलिंगम का गेम अच्छा आ रहा है, तो क्यों चेंज कर दिया उस चीज को। इसके पीछे की जो आपने थ्योरी लगाई है कि मैं मॉड्रिच को नंबर टेन खिला देता हूं, बेलिंगम को यहां पर आए खिलाता हूं, इसकी जरूरत ही नहीं है, क्योंकि इस पूरी दुनिया का पब्लिक को पता है कि बेलिंगम और मॉड्रिच एक ही एरिया में, एक ही जोन में खेलते हैं और दोनों एक दूसरे से ओवरलैप कर रहे हैं। और ना ही यहां पर जोसेलू जिस तरीके से क्रिएट करता है मॉड्रिच बेलिंगम के लिए क्रिएट कर पा रहा है, और ना ही बेलिंगम का काम है कि वो क्रिएट करके मॉड्रिच को दे। बेलिंगम का काम है वो अपना काम जो कर रहा है, जो मैजिकली वो करता है, जो स्मूथ ट्रांजिशन वो करता है, वो करता रहे, और उसके बाद जो टीम उसके लिए बना रही है वो उस चांसेस को आउट ऑफ नोवेयर आके ले। बेलिंगम के सारे गोल इस तरीके से ही आए हैं जहां पर अनएक्सपेक्टेडली उसने स्कोर किया और पता है कि वो चीज आनी है, लेकिन आप अगर उसको स्ट्राइकर खिला दोगे तो आप उससे क्या एक्सपेक्ट करते हो कि वो यहां पर लाइक क्या गोल, कैसे गोल मारेगा, उसके लिए क्रिएट कौन कर रहा है? रॉड्रिगो, क्योंकि रॉड्रिगो को आपने free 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 roam forward कहीं भी घूम, लेफ्ट विंग घूम, ड्रॉप कर जा, आगे रह, लेकिन तू गोल मत मारियो। उसका बॉल प्रोग्रेशन ठीक है, लेकिन वन वन ड्रिबलिंग में अभी भी हग्गू है, ना ही वो किसी क्रॉस के एंड में आ रहा है, ना ही वो किसी क्रॉस को इनिशिएट कर रहा है, ना ही वो किसी पासिंग सीक्वेंस को इनिशिएट कर रहा है, और ना ही वो किसी भी एक थ्रेटनिंग अटैक का पार्ट है। ऐसे में विनीसियस जूनियर आज आएगा, बिल्कुल आ जाएगा वापस, और शायद से विनीसियस जूनियर इस गेम को एलिवेट करके वापस से हमारी प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा, लेकिन रॉड्रिगो पे सवाल कौन पूछेगा? रॉड्रिगो की चीजों को प्रॉब्लम कैसे सॉल्व किया जा रहा है, इसका सवाल एंसेलोटी से कौन पूछेगा? ब्राहिम दियाज ने आते ही जो इंटेंट दिखाया था वो साफ साफ दिख रहा था कि उसी विंग से गेम आ रहा है, लेकिन इसके अलावा ब्राहिम दियाज फिर भी हमारा चौथा यहां पर लाइक प्रायोरिटी पे है, ये देखना पड़ेगा। रॉड्रिगो को आप कब तक अनडिस्प्यूटेड और कब तक आप इनसेपरेबल रखोगे, इसका जवाब कौन मांगेगा? दूसरी चीज, जहां आप एक एंड पे गोल स्कोर करने में दिक्कत है, आप कंसीड कर रहे हो पहले पंद्रह मिनट के अंदर। अगर मैं अलाबा की बात करूं और रूडिगर की बात करूं, फुल बैक तो खत्म ही है। मतलब तुम सोचो कि क्या ही मैनेजमेंट था यहां पर कि आपने सबसे पहले अपनी गलती समझ ली कि भाई गेम तो गया बिल्कुल हाथ से, मतलब गेम तो बिल्कुल ही मतलब घूम गया उसके सारे, खड़े उस पर ही घूम गया वो तो। अब आपको उसको ठीक करने के लिए तीन एक से मतलब आप सोचो कि गेम कितने बेकार मोमेंट पे Real Madrid ने कहा है। पहले चार मिनट में आपने गोल कंसीड कर लिया, फिर आपने पहले दो मिनट में हाफ़ टाइम के फिर गोल कंसीड कर लिया, और दोनों ही आपने हेडर कंसीड कर लिया, दोनों ही डिफेंस यहाँ पर मुट्ठी मारती पकड़ी गई। अब यहाँ पर कहीं ना कहीं हुआ क्या है कि आपको अब चीजें करनी कम बैक कम करने की प्रोसीजर क्या है, आपने जोजेलू लिया है ठीक है, लेकिन आपने अपने दोनों अटैकिंग फुल बैक हटा दिए। अब अगेन उस चीज पे भी सवाल है कि आपने अटैकिंग फुल बैक को सिस्टम ही ऐसा रखा है कि वो सस्टेनेबल है ही नहीं, मैं तो पहले ही कह रहा हूं। लेकिन आप कौन लिया है, आप यहाँ पर नाचो लिया है और आप यहाँ पर फर्लैंड मेंडी लिया है। एक बार को फर्लैंड मेंडी पहले पांच मिनट में ऐसा लगा कि वाह मेंडी तो क्या काम है, दूसरे पांच मिनट में समझ में आ गया कि ठीक है सऊदी ने इसलिए मना कर दिया था, खेलने लायक ही नहीं है। नाचो की बात करें, नाचो से आप राइट पे जाते हुए क्या एक्सपेक्ट करते हो, कुछ एक्सपेक्ट नहीं करते। अगर अटैकिंग फुल बैक्स की बात करें there is a reason why attacking full back sustainable नहीं है। अगर आपके प्लेयर्स विंगर से भी आगे खेलेंगे और टोनी क्रूज डिफेंस को शील्ड करने वाला है तो काउंटर पे बहुत बढ़िया ठुकोगे, क्योंकि आपको ऐसे प्लेयर्स दिए जो कि वर्क रेट में और टेक्निकल क्वालिटीज में ऐसे हो कि अगर बाय चांस दस में से आठ बार तो पहले तो आप पोजीशन लूज ना करो, लेकिन अगर बाय चांस आपने लूज कर दी तो आपके पास इतना अच्छा वर्क रेट होना चाहिए कि आप मिनट से पहले वहां पर मिलने चाहिए, जो कि प्रैक्टिकली इंपॉसिबल है। तो गेम को आप कैसे मैनेज करोगे ये मेरे को समझ में नहीं आता। सिस्टम मैनेजमेंट मैनेज मैनेजेबल है ही नहीं जिस तरीके से गोल कंसीड कर रही है, क्योंकि आप चाहे क्रॉसेस की बात कर लो चाहे पासेस की बात कर लो, Real Madrid के अगेंस्ट शॉट मारना इतना ज्यादा ईजी है उसकी कोई हद नहीं है। आलाबा की बात करूं और यहां पर रूडिगर की बात करूं, दोनों गोल जो मॉड्रिच उसने morata ने मारे हैं इतने बेकार डिफेंसिव पोजीशन है, वो इसलिए है ना क्योंकि इस मैं वही कह रहा हूं ना, इतनी सारी चोट, इतनी ज्यादा खोखलापन को आपने एक दो बैंडेज है आपके पास, वो था यहाँ पर विनी का, वो था यहाँ पर करीम बेंजेमा का, और तीसरा बैंडेज था आपका कोर्तुआ का। कोर्तुआ नहीं बॉल एट his feet से बढ़िया है, कोर्तुआ नहीं शॉर्ट स्टॉपिंग में बढ़िया है, कोर्तुआ एक्चुअली इन तीनों के साथ साथ यहाँ पर कॉर्नर, क्रॉसेज और सेट पीस को संभालने में बढ़िया है। उसका जो आईक्यू है, उसका जो प्रेजेंस ऑफ माइंड है, वो केपा से बहुत ज्यादा सही है। अब इस गेम में केपा को आप कितना ब्लेम करोगे ये तुम्हारे पे डिपेटेबल डिबेटेबल है, लेकिन ये चीज तो कंफर्म है कि केपा का जो डाउट है, केपा पे जितने भी डाउट्स आ रहे हैं वो उस चीज को बढ़िया तरीके से प्रूव कर रहा है कि सेट पीस, कॉर्नर और क्रॉसेस तीनों को ही वो नहीं संभाल पाएगा। लेकिन कितना कितना ब्लेम आप केपा पे डालोगे जब आपके सिक्स यार्ड बॉक्स में भैंस की आंख वो इतने क्रिस्प पासिंग को भी वन we one chances में कन्वर्ट होने दे रहे हैं, जबकि ना ही हमारा मिडफील्ड उसको एंटिसिपेट कर पा रहा है और ना ही आलाबा रूडिगर एंटिसिपेट कर पा रहे हैं, और फ्रान गार्सिया तो अलग ही कहीं जलेबी खा खा रहा है। It's pathetic. पता था कि सस्टेनेबल नहीं है, पता था कि सस्टेनेबल नहीं है, लेकिन पहले ही की गेम में आपने अपने ही प्रिंसिपल्स की पोटली बांध के आपने फेंक दिया। अब नेपोली के अगेंस्ट जब यहां पर आप ठोकोगे तो आप वापस से उसी चीज पे आओगे जिस चीज की वजह से आपने पांच में से पांच गेम जीते थे। अब आप टोनी क्रूस और मॉड्रिच को थोड़ी साथ में खिलाओगे, अब तो आप चुआमेनी को ले आओगे वापस से। अब यहां पर आप सारी गलती ठीक कर दोगे। अब आप यहां पर बेलिंगम को नंबर टेन नंबर टेन पे खिला दोगे और मॉड्रिच को बाहर करके जोजेलो को स्ट्राइकर पे ले आओगे, क्योंकि पांच में से पांच गेम जीते थे, लेकिन बीच में हकना इंपॉर्टेंट था। यही चीज है कि कार्लो भाई सिंपल रहेगा, सबसे इफेक्टिव प्रूफ करता है। चाहे हम लिवरपूल एनफील्ड की बात करें, चाहे पहले बड़े गेम्स की बात करें, जहां भी परफॉर्म किया है Real Madrid ने, it was always being simple. चाहे एक दो चीजें ही हो लेकिन एटलीस्ट इतनी रॉक सॉलिड तो हो। और एक टीम जो कि इतनी डिसबैलेंस है, कंसीड भी कर रही है, गोल भी नहीं स्कोर कर पा रही है, खत्म, बहुत खत्म। इसी के साथ यार बात करते हैं नॉर्थ लंदन डर्बी की। अब देखो मिकल आर्टेटा को तो मेरे को समझ में नहीं आ रहा, अनजस्टिफाइड रीजन की वजह से ही आप ब्लेम कर रहे हो, जबकि तारीफ मेरे को लगता है कि हर गेम में, मतलब ठीक है आपने ब्लेम करा, लेकिन इसमें तारीफ ज्यादा चोदले पोगलू की होनी चाहिए। भाई बंदे ने चार पांच छह हफ्तों सात आठ हफ्तों में ही वो कल्चरल चेंज और टैक्टिकल चेंज ला दिया जो कि एक्चुअली में चेल्सी और बड़े बड़े यूनाइटेड तो पिछले पंद्रह महीने से भाई एक्सपेक्ट कर रही है, वो चीज यहाँ पर चोदले पोगलू ने पहले ही आठ हफ्ते में लेके आ गया। वो टीम यूनिटी जब देखते हैं ना कि जब सब अच्छा जाता है, अभी भी अनबीटन है प्रीमियर लीग में, जब सब अच्छा जाता है तो सब अच्छा लिखते ही हैं, ऐसा नहीं है। जो अच्छा बोल रहे हैं, जो अच्छा लिखा जा रहा है, वो अच्छा आप एक्चुअली में पढ़ भी पा रहे हो, देख भी पा रहे हो, दिखता है ऑन पिच, यूनिटी दिखती है। आपने अपने ओन गोल खा लिया, आपने यहाँ पर पेनल्टी दे दी एक ही प्लेयर ने, लेकिन फिर भी उसके रिगार्डिंग जो रिटेलिएशन था, जो यहाँ पर आपका रिएक्शन था, वो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट, काम और कंपोज लग रहा था। बिसुमा की बात करें, सार की बात करें, बॉलर है, बहुत ओवर प्ले कर रहे थे, एट टाइम्स डॉजी पासिस आ रहे थे, लेकिन पता चल रहा था कि इस पॉइंट से इस पॉइंट तक जाने में कितना बड़ा रोल है। मेडिसन और ह्यूंगमिन सॉन की केमिस्ट्री की बात करें, अगेन चुम्मेश्वरी केमिस्ट्री है। ह्यूंगमिन सॉन को एज अ स्ट्राइकर खिलाने का डिसीजन मेरे को बहुत सही लग रहा है, क्योंकि विंग पे जो जॉनसन है वो बेहतरीन लग रहा है। कुलुसेव्स्की की बात करें, अगेन बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट्री रोल निभाता है। उडोगी की बात करें, अब देखो उडोगी का यहाँ पर एक्सप्लॉइट करना आर्सेनल को बनता भी था। देखो बुकायो साका अपने बहुत बढ़िया फॉर्म में था और यहाँ पर उडोगी ने शुरुआत में यहाँ पर येलो कार्ड ले लिया, समझ में आ रहा था कि अब अटैक वहीं से ही आएगा, लेकिन एक चीज जो Tottenham ने बहुत सही काम कर दिया था वो था डुअर्स जीतना, और दूसरी चीज थी कि भाई काय हैवर्ट्स का अभी भी वही मिस्ट्री घोस्ट बनना और यहाँ पर अर्डेगार्ड की एफिशिएंसी को बिल्कुल बंद कर दो। यही चीज उन्होंने एनकितिया के साथ करा कि एनकितिया को भी बिल्कुल बंद रखा और गैब्रियल जेसुस को भी इतना टाइम नहीं दिया। Maddison on the other hand, हाँ एक चांस उसने दे दिया था गैब्रियल जेसुस को, लेकिन फिर भी बच गए। Tottenham में जो सबसे अच्छी चीज मेरे को इस समय लग रही है कि वो अपने गेम पे भरोसा रखते हैं। ऐसा नहीं है कि जो जिसे मेडिसन ने भी कहा था स्पर्जी मोमेंट वाला कि अब भाई हम वो बॉटलिंग वाली टीम नहीं रहे, हमारे पास एक गेम स्टाइल है और हम उस गेम स्टाइल पे स्टक करते हैं। ये चीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप एक कल्चरल शिफ्ट और एक टैक्टिकल एवोल्यूशन लेके आना चाहते हो अपने गेम में। यही चीज हमने कल भी देखी थी। आर्सेनल की मैं बात करता हूं, I think Arsenal जहां दिक्कत में आ गई वो ये चीज थी कि आर्सेनल इस चीज को एंटिसिपेट ही नहीं कर पाई कि Tottenham गेम उनके हिसाब से भी चला सकती है। क्योंकि यहां पर आपको समझना पड़ेगा कि बेन वाइट की अगर हम बात करें, एट टाइम सबसे पहले तो ऑफकोर्स विलियम सालिबा की वो गलती हो गई तो वहां पर उनको पनिश कर दिया गया और Tottenham लीथल तो है काउंटर पे, लेकिन उसके अलावा भी यहाँ पर Tottenham through out the game जो मैनेज कर रही थी, कब उनको हाई टेम्पो पे खेलना है, कब उनको यहाँ पर जाना है, कब अपनी वही ना अपनी औकात उनको पता है। इसी के साथ यहां पर बात करें अगर चेल्सी की, I think Chelsea का यार सीन यार देखो ऐसा है कि छह मैचेस में पाँच पॉइंट्स बहुत ही बेशरम मतलब बेशर्मी की बात है। लेकिन लॉजिकली बात करते हैं थोड़ा सा। अभी तक देखो एक कल्चरल चैलेंज था। आपने एक बिलियन एक बिलियन खर्च कर दिया, आप पास अलग बीस, पच्चीस प्लेयर आप लेके आ गए और सारे के सारे अपनी अपनी रिस्पेक्टिव टीम्स पे जो पुरानी टीम्स थी बढ़िया खेल रहे थे, सब बढ़िया खेल रहे थे, सब अपनी एक हाइप के साथ आ रहे थे, सब एक कलेक्टिव ऑब्जेक्टिव की तरफ़ लेके आना चाह रहे थे, लेकिन था नहीं कोई। मतलब सब चीज़ थी, लेकिन बनानी पड़ती। और ये बनाने का काम दिया पोचेटिनो को। अब देखो, जहाँ कल्चरल चैलेंज अपने आप में इतना बड़ा चैलेंज है कि एक प्लेयर एक मैनेजर को ये लाइक लिटरली गोट वाले उसमें भी खड़ा कर सकता है, लेकिन literally majority of the time sack ही करवा देगा। और पोचेटिनो पे ये सिंपैथी होनी भी चाहिए उसके लिए, लेकिन उसके लिए क्रिटिसिज्म भी आएगा। लेकिन पोचेटिनो के पास कैपेबिलिटीज है कि वो मैन मैनेजिंग में अच्छा है। भाई कल्चरल चैलेंज तो आपने पूरा किया नहीं, अब आप टैक्टिकल चैलेंज और घुसड़ने लग गए, तो ये तो सबसे बेकार चीज है। आपके पास इस समय इतने सेट ऑफ प्लेयर्स हैं जिनके पास कोहेशन नहीं है, यूनिटी नहीं है, और अब तो टैक्टिकल क्लियरेंस और क्लैरिटी भी नहीं है। ये चीज अब समझ में आ रहा है कि जब ये चेल्सी प्री सीजन में खेल रही थी और शुरुआत के टाइम में जो इतना प्रॉमिसिंग दिख रहा था, अब क्योंकि जीत ही नहीं रहे तो पोचेटिनो के पास भी प्रेशर आ गया कि भाई उसको मैच तो जीतना है और ऐसे में अपने प्रिंसिपल्स को ही छोड़ रहा है। अब ये चीज तब काम कर सकती है, यानी कि हुक और क्रुक वाला गेम आप तब जीत सकते हो जब आपके पास दो चीज बहुत क्लियरली हो। पहली हो एक्सपीरियंस और यूनिटी, और दूसरी चीज हो कि आपके पास इंडिविजुअल ब्रिलियंस हो। अब देखो, जहां एक बार वो कह सकते हो कि इंडिविजुअल ब्रिलियंस के नाम पर ठीक है, चेल्सी पे है, स्टर्लिंग भी है, कोल पाल्मर भी बहुत सही दिख रहा है मेरे को, एंजो भी है, मतलब है इन पे प्लेयर। लेकिन जो पहला है वो तो बिल्कुल ही डेड है, नील बटा सन्नाटा है। क्योंकि एक्सपीरियंस की बात करें तो बहुत प्लेयर्स तो ऐसे हैं जिनको प्रीमियर लीग एक्सपीरियंस नहीं है। दूसरी चीज, काफी सारे प्लेयर्स ऐसे हैं जिनमें यूनिटी ही नहीं है, आप एक वेवलेंथ पे ही नहीं आ रहे, पता ही नहीं है कि किसका, ऐसा लगता है कि इनको यही नहीं पता कि इनका प्लेयर कैसे खेलता है, किस स्टाइल से खेलता है। साथ ही जो आउट ऑफ पोजीशन आपकी शेप है, आपका रिएक्शन है, आपका एक रिजेम्बलेंस है, वो तो बहुत ही पिस पुअर है। स्टर्लिंग ऑफ डे गया, खत्म पूरी टीम। मुद्रिक की बात करें इनकंसिस्टेंट, निकोलस जैक्सन की बात करें समझ में ही नहीं आ रहा। देखो वही चीज है कि आपका स्ट्राइकर जो गोल नहीं मार पा रहा, चांसेस छोड़ रहा है, ठीक है, बहुत बेकार बेइज्जती करने वाली बात है, लेकिन वो ड्रॉप डीप करके टच लेने की कोशिश करता है, बताता है कि आपका गोल, आपका स्ट्राइकर कितना ज्यादा अंडर प्रेशर है, कितना अंडर एक्सजी खेल रहा है, कितना ज्यादा वेस्टफुल हो रहा है और कितना ज्यादा प्रेशर में है इस समय। उसको क्रिटिसिज्म, उसको कंट्रीब्यूट करने का इस समय जो ऐसा भूत चढ़ा हुआ है, डिस्पाइट कि वो यहाँ पर गोल्स नहीं मार रहा, लेकिन फिर भी उसको शूट लेने के लिए अपने आप को अवेलेबल करना है, वो रन्स बनाने हैं, वो कंस्टेंटली थ्रेट देना पड़ेगा, लेकिन वो उसकी तरफ ऑप्ट कर रहा है कि वो एक सेफर साइड जाएगा, वो ड्रॉप करेगा, पासिंग खेलेगा, हॉरिजॉन्टल पासिंग कर देगा और इस तरीके से वो अपने आप को जस्टिफाई कर सकता है, जो कि सबसे ज्यादा बेकार चीज है।
मालो गुस्तो का रेड कार्ड है, फिर से फिर बदल करना पड़ेगा। सैंचेस का परफॉर्मेंस मेरे को बहुत अच्छा लगा, लेकिन यहाँ पर तो मेरे को सही में ही चेल्सी के लिए अब बहुत सी चैलेंजिंग चीज़ है, क्योंकि यहाँ से अब वही चीज़ है ना कि कल्चर मतलब एक सेट भी नहीं है आपके पास, एक गेम पैटर्न नहीं है अभी तक। आप पैटर्न था उसको कैसे इंप्लीमेंट करोगे, टाइम लगेगा, ठीक है टाइम दिया, वो पैटर्न क्या है खो, खो गया, वो फाइल ही खो गई। आपके पास अब फाइट्स आएंगी, अब आपके पास आपके पास टॉक्सिसिटी आएगी, आप ड्रेसिंग रूम को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, किस प्लेयर को किस वेवलेंथ पे खिलाना है, ये सारी चीज जा रही है। और उसके साथ ही साथ आप चैंपियन लीग से बाहर हो, लेकिन अगले सीजन में आप बाहर ही हो, ये भी कंफर्म दिख रहा है, क्योंकि जो चीज़ हम देख रहे हैं उस चीज़ का सोल्यूशन जल्दी तो बिल्कुल भी नहीं होने वाला।